आज की इस कक्षा में हम वर्ग सात के पाठ परिमेय संख्याएँ के प्रश्नावली चार दशमलव एक को हल करने जा रहे हैं। पहला प्रश्न है, उचित कथन से रिक्त स्थानों को पूरा कीजिए। इसमें पहला है माइनस पांच बटे माइनस आठ, खाली स्थान परिमेय संख्या है। तो हम देख रहे हैं कि ये अंश में भी माइनस है और हर में भी माइनस है, तो ये दोनों माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो ये बच जाएगा पांच बटे आठ। तो ये कैसी संख्या हो जाएगी हमारी? धनात्मक, धनात्मक। दूसरा है, संख्या रेखा में शून्य के खाली स्थान और माइनस एक बटे दो अंकित होता है। तो हम देख रहे हैं माइनस एक बटा दो ऋणात्मक परिमेय है और हम जानते हैं कि संख्या रेखा में शून्य के बाईं ओर ऋणात्मक होता है, तो ये हो जाएगा बाईं ओर। देख लीजिए, एक संख्या रेखा हम थोड़ा सा बता दे रहे हैं। देखिए ये संख्या रेखा है, ये शून्य है और इस शून्य के दाहिनी ओर धनात्मक होता है, धनात्मक परिमेय संख्या है, धनात्मक परिमेय, और इधर जो बाईं ओर होता है इस साइड, तो ये ऋणात्मक होता है। तो यहाँ पर संख्या रेखा में शून्य के बाईं ओर माइनस एक बटा दो होगा, ये ऋणात्मक है इसलिए। अब तीसरा है माइनस एक का मानक रूप, तो ये माइनस एक ही होगा। चौथा है, यदि पी क्यू का सर्व गुणनखंड m है तो p by q equal to, ये अंश में यहाँ खाली स्थान है और नीचे हर में है q भाग m, तो यहाँ पर हो जाएगा P भाग एम। चलिए अब पांचवा नंबर, यदि P एवं Q ऋणात्मक पूर्णांक संख्याएं हैं, देखिए ये दोनों, तो P by Q एक परिमेय संख्या होगी। तो यहां बता रहा है कि ये P भी ऋणात्मक है, Q भी ऋणात्मक है, तो ये कैसी होगी, ऋणात्मक या धनात्मक। ये प्रश्न नंबर एक में ही हम देख चुके हैं कि जब अंश और हर दोनों अगर ऋणात्मक है तो ये परिमेय धनात्मक होता है, तो ये हो जाएगा धनात्मक। अब पांचवा नंबर है, किसी परिमेय संख्या को मानक रूप में व्यक्त करने के लिए अंश एवं हर को उनके सार्वगुणनखंड सार्वगुणनखंड से विभाजित करते हैं। ये हम पहले पढ़ चुके हैं और आगे कुछ प्रश्न आएंगे उसमें भी और स्पष्ट होगा।
प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित परिमेय संख्या के बीच तीन तीन परिमेय संख्या लिखिए। तो इसका मैं प्रश्न संख्या दो ले रहा हूं। ये संख्या है एक बटा दो और तीन बटा दो, इनके बीच हमें तीन परिमेय संख्या लिखना है। वैसे तो दो परिमेय संख्याओं के बीच असंख्य परिमेय संख्याएं होती हैं, लेकिन हमें उनमें से सिर्फ तीन परिमेय संख्या को लिखना है। तो आइए हम लोग देखते हैं किस तरह से निकालते हैं। तो हम लोग ऐसा करते हैं कि अभी एक बटा दो और तीन बटा दो है, दोनों का हर तो समान है, लेकिन इसके बीच परिमेय संख्या निकालने के लिए हमें थोड़ी परेशानी होगी। तो इसके तो इस कारण से हम लोग क्या करेंगे कि दोनों परिमेय संख्याओं के हर को हम ऐसी संख्या से भाग गुना करेंगे कि वो समान हो जाए और हमें बीच की परिमेय संख्या निकालने में भी सुविधा हो। तो अगर हमें यहाँ तीन निकालनी है तो एक बढ़ा के चार, तो हर को हम चार बनाएंगे। तो हर को चार बनाने के लिए हमें यहाँ दो से गुना करना होगा और फिर अंश को भी दो से गुना करेंगे। इसलिए जब हम हर को गुना करते हैं तो अंश से भी करना पड़ेगा, क्योंकि दो बटा दो का अर्थ हो गया एक, और किसी भी हम जानते हैं किसी भी संख्या को एक से गुना करें तो उसका मान वही रह जाता है। तो ये हो गया दो बटा चार। तो हम देख रहे हैं एक बटा दो और दो बटा चार दोनों का मान बराबर है। ठीक इसी तरह से हम इसे भी करेंगे तीन बटा दो को भी। तो ये तीन बटा दो और इसका हर को चार करने के लिए इसे भी हमें दो से गुना करना पड़ेगा और फिर यहाँ अंश को भी करेंगे तो ये हो जाएगा छः बटा चार।
तो हम देख रहे हैं कि दो बटा चार से बड़ी हो जाएगी हमारी तीन बटा चार और इससे बड़ी हो जाएगी चार बटा चार और इससे बड़ी हो जाएगी पाँच बटा चार और इससे बड़ी हो जाएगी छः बटा चार। आ, लेकिन ये दो बटा चार किसके बराबर था? एक बटा दो के बराबर था। तो हम इसे पुनः लिखते हैं, इसलिए एक बटा दो से बड़ी है तीन बटे चार और इससे बड़ी चार बटे चार और इससे बड़ी पाँच बटे चार और इससे बड़ी ये छः बटा चार के बराबर क्या था? तीन बटा दो, तीन बटा दो। तो इस तरह से हमें एक बटा दो और तीन बटा दो के बीच तीन परिमेय संख्याएँ मिल चुकी हैं। तो इसे हम शब्दों में भी लिख सकते हैं। अतः एक बटा दो और तीन बटा दो के बीच तीन परिमेय संख्या परिमेय संख्याएँ हैं तीन बटे चार चार बटे चार, पाँच बटे चार। प्रश्न संख्या तीन, निम्नलिखित प्रत्येक के तीन तीन समतुल्य परिमेय संख्या लिखिए। तो मैं इसमें दूसरा नंबर प्रश्न ले रहा हूँ, एक बटा चार। हमें क्या करना है कि एक बटे चार का तीन समतुल्य परिमेय संख्या लिखना है, अर्थात ऐसी परिमेय संख्या लिखना है जिसका मान एक बटे चार के बराबर हो, और ये तीन ऐसा लिखना है। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं। एक बटा चार बराबर एक बटा चार। हम जानते हैं कि किसी भी संख्या को, किसी भी परिमेय संख्या को अगर अंश और हर को समान संख्या से अगर गुना करें तो उसके मान में कोई फर्क नहीं होता है। तो हम इसके अंश को दो से गुना करते हैं और हर को भी दो से गुना करते हैं। तो ये दो बटा दो हो गया, तो इसका अर्थ हुआ दो बटा दो का अर्थ हुआ एक, और एक से किसी भी संख्या को गुना करेंगे तो उसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। तो ये हो गया दो बटा आठ। तो हम देख रहे हैं एक बटा चार और दो बटे आठ के मान में कोई अंतर नहीं है, दोनों के मान बराबर हैं। ठीक इसी तरह से अब हम दूसरा समतुल्य प्राप्त करेंगे। तो अब इसके लिए हम अंश में को तीन से और हर को तीन से गुना कर रहे हैं, क्योंकि फिर तीन बटा तीन हो गया हमारा एक, तो ये हो जाएगा तीन बटे बारह। और इसी तरह से फिर से हम करेंगे एक बटा चार और गुना इसको अंश को चार से और हर को भी चार से, तो ये हो गया चार बटा सोलह। इस तरह से हमें एक बटे चार के बराबर की तीन परिमेय संख्याएं मिल गई हैं, जिसे हम समतुल्य परिमेय संख्या कहते हैं। अतः एक बटे चार के तीन परिमेय संख्याएं हैं दो बटे आठ, तीन बटे बारह और चार बटे सोलह। इसी तरह से अन्य प्रश्नों को भी हम हल करेंगे।
प्रश्न संख्या चार, निम्नलिखित प्रतिरूपों के प्रत्येक में तीन और परिमेय संख्या लिखिए। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। पहला प्रश्न चौथा चार का पहला, तो यह है एक बटा दो, फिर माइनस दो बटे माइनस चार, फिर तीन बटे छः, फिर माइनस चार बटे माइनस आठ। हम गौर से देखेंगे तो ये क्या है, समतुल्य भिन्न है, सॉरी समतुल्य परिमेय है। तो आ, ये कितने से गुना किया गया है, एक बटे दो को हमने यहाँ किया गया है दो बटे दो से, यहाँ तीन बटे तीन से, यहाँ चार बटे चार से। तो अगला जो हमारा होगा तो कितने से गुना करेंगे, पांच बटे पांच से। तो ये होगा पांच एका पांच, पांच बटे दस, ये यहाँ पर आ जाएगा पहला। दूसरा जो होगा आ, ये हो जाएगा छः बटा छः से, तो ये होगा छः बटे बारह। तीसरा होगा सात बटे सात से, तो ये हो गया सात बटे चौदह। ये समतुल्य भिन्न है इसलिए हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, एक बटा दो बराबर एक बटा दो बराबर एक बटा दो बराबर। तो यहाँ पर एक बटा दो के तीन समतुल्य भिन्न दिए हुए हैं और तीन ये हैं, पांच बटे दस, छह बटे बारह, सात बटे चौदह। लेकिन यहाँ एक और चीज देख रहे हैं कि आ, हर दूसरे में ऊपर नीचे माइनस लगाया गया है, अंश में भी माइनस और हर में भी माइनस। तो इसके बाद वाला जो होगा माइनस चार बटे माइनस आठ, तो ये होगा, और इसके बाद वाला में दोनों में माइनस हो जाएगा, फिर ये तीसरा ऐसे रहेगा। तो यहाँ पर हम यहीं पर लिख रहे हैं, देखिए ऊपर में लिख दे रहे हैं, जगह नहीं है। आ, इसके बाद होगा पांच बटे दस,
और इसके बाद होगा माइनस छः बटे बारह माइनस बारह, और इसके बाद अगला होगा सात बटे चौदह। तो ये जो तीन और परिमेय संख्या लिखने थे तो हमने पहले प्रश्न में ये तीनों लिख दिए। अब दूसरा, तीसरा, चौथा भी ठीक इसी तरह से होगा। यहाँ भी आप देखिए माइनस दो बटे पांच है तो यहाँ दो बटे दो से गुना किया गया है, यहाँ तीन बटे तीन से, यहाँ चार बटे चार से, तो अगला पांच बटे पांच से करेंगे। आ, इसी तरह से उसके बाद छः बटे छः बटे छः से, फिर सात बटे सात से ऐसे करेंगे। इसी तरह से प्रश्न संख्या तीन और चार भी आप खुद से बनाएंगे।
प्रश्न संख्या पाँच, एक संख्या रेखा पर निम्नलिखित परिमेय संख्या को संख्याओं को निरूपित कीजिए। इससे पूर्व हमने प्राकृत संख्या, पूर्ण संख्या एवं पूर्णांक
रेखा पर निरूपित करना सीख लिया है। अब हम परिमेय संख्याओं को किस तरह से करेंगे आ, ये देखते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, स्केल की सहायता से एक रेखा खींच लेते हैं। आ, आप लोग मेरे साथ खींच लीजिए। अब क्या करेंगे, बराबर बराबर दूरी पर हम इस पर बिंदु लगा देते हैं। अब यह बिंदु हमारा शून्य हो गया और यह बिंदु एक। अब यहां देख रहे हैं एक बटा तीन है, अर्थात यह संख्या एक से छोटी है, तो कहीं ना कहीं ये शून्य और एक के बीच में होगी। तो चूंकि ये हर में तीन है, इसलिए हम शून्य और एक के बीच की जो दूरी है इसको तीन भागों में, बराबर भागों में बांट देते हैं। यहाँ देखिए एक भाग, दो भाग, तीन भाग। तो शून्य के बाद जो पहला भाग ये बिंदु होगा, ये एक भाग हो गया, तो ये हमारा हो जाएगा एक बटा तीन। आ, ये दूसरा बिंदु है दो बटा तीन, है ना। तो इस तरह से एक बटा तीन हमारा संख्या रेखा पर निरूपित हो गया। अब दूसरा प्रश्न भी दे, आ, देखते हैं, यह है तीन बटा दो। तो इस तरह से हमने यहाँ शून्य इस बिंदु को शून्य से निरूपित किया, यह एक एक इकाई हो गया, यहाँ से यहाँ एक इकाई, यहाँ से यहाँ एक इकाई, फिर ये एक इकाई, यानी शून्य से ये दो हो गया। तो हमारा जो बिंदु दिया, जो परिमेय संख्या दिया हुआ है तीन बटे दो, यह एक से बड़ी होगी और दो से छोटी होगी। तो एक तो यहां पर आ गया, एक और आधा, ये है एक और आधा, तो ये एक आ गया। अब एक और दो के बीच की जो बिंदु बिंदु है वो एक बटा दो होगी, अर्थात ये वाला बिंदु होगी एक पूर्णांक एक बटा दो, ये बिंदु।
एक के बाद और दो के बीच, तो एक और आधा ये हो गया, अर्थात ये बिंदु ही हमारी हो गई तीन बटा दो। हाँ, तो चूंकि हमें तीन तीन बटे दो लिख दिया हुआ है, इसलिए हम इसे मिटाकर ये तीन बटा दो ही लिखते हैं। तो ये हमारा हो गया तीन बटा दो, ये निरूपित हो गया हमारा तीन बटा दो। इसी तरह से आ, तीसरा जो प्रश्न है चार बटे पाँच और चौथा सात बटे आठ हम निरूपित करेंगे। यहाँ भी तीसरे में चार बटे पाँच में हम चूंकि ये एक से छोटी है, हम देख रहे हैं चार बटे पाँच अर्थात ये एक से छोटी है, तो शून्य से एक के बीच की दूरी को, शून्य से एक के बीच की दूरी को हम पांच बराबर भागों में यहाँ बांटेंगे। यहाँ पर क्या है कि यहाँ हर में आठ है, ये अंश में सात है, तो ये भी एक से छोटी है। तो यहाँ हम शून्य से एक की एक के बीच की दूरी को आठ बराबर भागों में बांटेंगे और परिमेय संख्या जो दिया हुआ है इसे हम निरूपित करेंगे। ये दोनों प्रश्न आप स्वयं से बनाएं।